नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। रोजाना ये एक औषधि लेने लग जाओ, नब्बे साल के बुजुर्ग में भी ताकत आ जाएगी। दोस्तों, वात, पित्त और कफ़ से जुड़े दोष दूर हो जाएंगे। नसों में ब्लॉकेज और जोड़ों का दर्द या हड्डियों की कमजोरी आपको जीवन में कभी नहीं सताएगी। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चमत्कारी दवा के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, यदि आप इस दवा का सेवन हमारे द्वारा बताई गई विधि के साथ करेंगे और इस दवा के साथ में ये एक चीज भी खा लेंगे तो दोस्तों आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज हो जाएगा। बहुत सारी बीमारियां अपने आप ही ठीक हो जाएंगी और आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। यदि मैं आप सबसे पूछूं कि हमारे शरीर में कोई भी बीमारी होती क्यों है, उसका कारण क्या होता है, तो आप बोलेंगे वात, पित्त और कफ़ के कारण ही हमारे शरीर में बीमारी होती है। और यदि मैं आपको एक ऐसी दवा बताऊं जो इस वात, पित्त और कफ़ को बैलेंस करने का काम करेगी, तब तो आपके शरीर की हर बीमारी का इलाज हो जाएगा ना दोस्तों। और वैसे भी दोस्तों, वात, पित्त, कफ़ हो या हमारे शरीर में कोई भी बीमारी हो, वो किसी ना किसी विटामिन और मिनरल की कमी के कारण ही होती है। जैसे आप एग्जाम्पल के तौर पर ले लीजिए कि यदि आपकी आंखों की रोशनी कमजोर है तो हम कहेंगे कि आप विटामिन ए कम लेते हैं, विटामिन ई कम लेते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको ऐसी दवा के बारे में बताऊंगा जो आपके शरीर की हर विटामिन और मिनरल की कमी को दूर करेगी, जिससे आपका वात, पित्त और कफ़ का इम्बैलेंस पन जो है वो दूर हो जाएगा, नसों की ब्लॉकेज आपकी खुल जाएगी, बैड कोलेस्ट्रॉल आपको नहीं होगा, जोड़ों का दर्द आपको नहीं होगा, घुटनों का दर्द नहीं होगा, हड्डियों की कमजोरी आपकी दूर हो जाएगी, गठिया की समस्या दूर हो जाएगी, आपके शरीर की कमजोरी दूर हो जाएगी, आपके चेहरे पर भी नया ग्लो आ जाएगा। इतनी चमत्कारी और इतनी कारगर दवा है ये, लेकिन आपने इसके साथ में एक अन्य चीज का सेवन जरूर करना है, तब ही आपको इसका प्रॉपर फायदा देखने को मिलेगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस दवा की बात कर रहे हैं वह है दोस्तों मल्टीविटामिन की गोली। दोस्तों, मल्टीविटामिन आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से बड़ी आसानी से मिल जाएगा। आप मेडिकल स्टोर पर जाकर बोलिए कि मुझे मल्टीविटामिन चाहिए तो वो आपको मल्टीविटामिन का पत्ता दे देगा। दोस्तों, मल्टीविटामिन बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं। आप मल्टीविटामिन का सेवन कर सकते हैं या फिर फिश ऑयल का सेवन कर सकते हैं। दोनों में से आप किसी भी एक चीज का सेवन कीजिए और आपने इसकी एक गोली का सेवन हर रोज करना है। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तो आपके शरीर की हर तरह की विटामिन और मिनरल की कमी दूर हो जाएगी। अब बात आती है कि आपने इस दवा को लेना कैसे है। आपने इस दवा का कंटिन्यू सेवन नहीं करना है, क्योंकि किसी भी विटामिन और मिनरल की अधिक मात्रा भी हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक होती है। जैसे विटामिन डी की कमी के कारण हमारे शरीर की हड्डियां कमजोर होती हैं, लेकिन यदि विटामिन डी अधिक हो जाए तो दोस्तों उससे उससे भी बुरा असर हमारे शरीर पर पड़ता है। तो इसलिए आपने इनका सेवन करना कैसे है, आप एक महीना लगातार इस गोली का सेवन कीजिए, उसके बाद आप दो महीने लगातार ब्रेक दीजिए, फिर तीसरे महीने फिर एक महीना सेवन कीजिए, यानी एक क्वार्टर में आपको इसका सिर्फ एक महीना सेवन करना है। पूरे साल में आपको इसका सिर्फ चार महीना सेवन करना है और एक महीना सेवन करने के बाद आपने दो महीने का गैप देना है। यही है इसके सेवन का सही तरीका और तभी आपको प्रॉपर फायदा मिलेगा। यदि आप इसका लगातार सेवन करेंगे तब भी नुकसान है, नहीं सेवन करेंगे तब भी नुकसान है। और वैसे भी दोस्तों 40 साल से ऊपर का जो भी व्यक्ति है उसको मल्टीविटामिन का सेवन जरूर करना चाहिए, अपने शरीर को तंदुरुस्त बनाए रखने के लिए, अपने शरीर की कमजोरी का इलाज करने के लिए, चेहरे पर नए ग्लो लाने के लिए, हार्ट अटैक, हार्ट ब्लॉकेज जैसी बीमारियों से बचे रहने के लिए, शारीरिक दर्द से बचे रहने के लिए। आपके बड़े बुजुर्ग घर में कहते होंगे ना कि आज मेरे कमर में दर्द है, आज मेरे घुटनों में दर्द है। दोस्तों वो कहीं ना कहीं कैल्शियम की कमी से होता है, मल्टीविटामिन की कमी से होता है, विटामिन डी की कमी से होता है। और लेडीज में तो वैसे भी विटामिन डी की कमी बहुत अधिक पाई जाती है। ये तो हो गई दोस्तों आपने इस गोली का सेवन करना है और इसका सेवन आपने करना है खाना खाने के बाद। आप सुबह जब आप नाश्ता कर लें उसके आधे घंटे के बाद आप इसका सेवन कीजिए, या फिर आपको रात को सोते समय खाना खाने के आधे घंटे के बाद आपने इसका सेवन करना है, चाहे आप दिन में करें चाहे आप रात में करें। इसके साथ में दोस्तों आपने एक चीज का सेवन और करना है, वह है दोस्तों मेथी दाना। दोस्तों मेथी दाना का आपने एक चम्मच लेकर रात भर के लिए एक गिलास पानी में भिगोकर रख देना है और सुबह खाली पेट आपने उस पानी को भी पीना है और इन मेथी के दानों को भी चबा चबा कर खा लेना है। बस दोस्तों आप ये दो काम कर लीजिए और यदि पॉसिबल हो तो आप मल्टीग्रेन आटे की रोटी खाइए और फिर देखिए कि कैसे आपका शरीर बिल्कुल तंदुरुस्त हट्टा कट्टा बन जाएगा, मजबूत शरीर के आप मालिक बन जाएंगे। बीमारियां तो आपकी गली भी भूल जाएंगी दोस्तों, गली के बाहर से ही वापसी हो जाएंगी। इतनी ताकत आपके शरीर में आ जाएगी, आपके शरीर की इम्यून पावर मजबूत हो जाएगी। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इस गोली का सेवन शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को निरोगी बना दीजिए। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और यदि आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर लीजिए, जिससे कि हमारी आने वाली सभी वीडियो आप देख सकें और साथ में बेल के आइकन को भी दबा दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।